राधे राधे बंधुओं, बहुत स्वागत है आपका न्यूज नेशन के digital platform News Nation Stuti पर। बंधुओं, इस वीडियो में हम बात करेंगे धनतेरस पर्व पर बनने वाले महालक्ष्मी नारायण राजयोग की। इसके साथ ही इस योग के बारे में विस्तार से बताएंगे। बुध के द्वारा, शुक्र के द्वारा इस राजयोग का निर्माण धनतेरस जैसे पावन पर्व पर हो रहा है। बुध स्वयं धन के दाता हैं, व्यापार और वाणिज्य के कारक हैं। तो बुध राशि परिवर्तन करके धनतेरस के दिन किन राशि के जातकों को बेहतरीन लाभ देंगे, उनके जीवन में धन की वर्षा करेंगे। तो इस वीडियो में इस चर्चा को विस्तार से बताएंगे। साथ ही बताएंगे वो खास उपाय जिनको करके सभी राशि के जातक बुध के राशि परिवर्तन और धनतेरस पर बनने वाले लक्ष्मी नारायण राजयोग का लाभ प्राप्त कर सकते हैं। इसलिए आप इस वीडियो में हमारे साथ आखिरी तक बने रहिए। बंधुओं, मैं हूं हरि गोपाल शर्मा। दीपोत्सव पर्व शुरू होने वाला है। 29 अक्टूबर को दीपोत्सव पर्व के पांच पर्वों का पहला पर्व धनतेरस मनाया जाएगा। इस दिन हम भगवान धन्वंतरी की पूजा करते हैं, जिससे हमें आरोग्यता की प्राप्ति होती है। उसके साथ ही संध्या समय पर हम लक्ष्मी गणेश जी के साथ कुबेर जी की पूजा करते हैं, जिससे हमारे जीवन में धन धान्य की वृद्धि होती है, हमारे जीवन में सुख शांति समृद्धि आती है। बंधुओं, एक अद्भुत संयोग धनतेरस पर्व यानी कि 29 अक्टूबर को बन रहा है। उस दिन बुध ग्रहों के राजकुमार बड़े सौम्य ग्रह हैं, ये राशि परिवर्तन करेंगे। ये मंगल की राशि वृश्चिक में गोचर करेंगे। उनके गोचर से सभी राशि के जातकों पर प्रभाव पड़ेगा। बंधुओं, ज्योतिष शास्त्र में बुध को विद्या, बुद्धि, वाणिज्य, व्यापार, त्वचा, इन बहुत से कारकों को बुध देखते हैं। यही वजह है जब भी बुध राशि परिवर्तन करते हैं, अस्त होते हैं या उदय होते हैं, तो इसका प्रभाव सभी राशि के जातकों के साथ देश दुनिया की अर्थव्यवस्था पर देखने को मिलता है। इसलिए बुध जब भी कोई गोचर करते हैं तो इसका अध्ययन ज्योतिषाचार्य विशेष रूप से विस्तार के साथ करते हैं। अब बुध धनतेरस को मंगल की राशि वृश्चिक में प्रवेश करेंगे, जहां पहले से ही शुक्र विराजमान है।
शुक्र और बुध के मिलन से धनतेरस पर लक्ष्मी नारायण राजयोग का निर्माण होगा। ज्योतिष शास्त्र में इस लक्ष्मी नारायण राजयोग को धनदायक, सुख शांति समृद्धिदायक बताया गया है। तो एक दुर्लभ संयोग इस बार धनतेरस पर बन रहा है, जब लक्ष्मी नारायण योग में धनतेरस का पर्व मनाया जाएगा। बंधुओं, ज्योतिष शास्त्र के मुताबिक जिस व्यक्ति की कुंडली में बुध उत्तम फलदायी होता है, उस व्यक्ति के जीवन में किसी वस्तु का अभाव नहीं होता। उस व्यक्ति की बुद्धि बहुत तेज होती है, उसको विद्या अध्ययन में कोई दिक्कत नहीं आती, उसके जीवन में धन की कोई कमी नहीं होती, नौकरी और व्यापार में उम्मीद से अधिक सफलता मिलती है, उसका दाम्पत्य जीवन, वैवाहिक जीवन सुखमय होता है। वहीं यदि बुध अशुभ फलदायी हो तो व्यक्ति को जीवन में अनेक तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ता है। उसके जीवन में धन की समस्या हमेशा बनी रहती है, नौकरी और व्यापार में बाधाएं बनी रहती हैं, उसकी पढ़ाई में भी बाधाएं आती हैं। तो इसलिए बुध का बड़ा प्रमुख स्थान ज्योतिष शास्त्र में बताया गया। अब बुध वृश्चिक राशि में गोचर करेंगे, धनतेरस जैसे पावन पर्व पर लक्ष्मी नारायण राजयोग बनाएंगे शुक्र के साथ मिलकर। तो वो कौन सी भाग्यशाली राशि है जिनको इस धनतेरस पर्व पर बेहतरीन लाभ प्राप्त होंगे, उनको हर क्षेत्र में सफलता प्राप्त होगी, उनके जीवन में धन का अभाव नहीं होगा, धन से जुड़ी समस्याओं का निराकरण होगा। तो बंधुओं, पहली राशि है राशि चक्र की पहली राशि मेष राशि। मेष राशि के जातकों के लिए बुध आपके अष्टम भाव में गोचर करेगा, वहां से सातवीं दृष्टि से धन के भाव को देखेगा। धन का भाव दूसरा भाव होता है, इस भाव को धन का भाव, वाणी का भाव और परिवार का भाव कहते हैं। तो मेष राशि के जातकों के लिए बुध का वृश्चिक राशि में गोचर बहुत उत्तम फलदायी होगा। उनको धन लाभ के अवसर प्राप्त होंगे, अचानक से धन लाभ हो सकता है, परिवार में आपका मान सम्मान बढ़ेगा, वाणी की मधुरता से आपके काम पूरे होंगे, आपकी वाणी की मधुरता से लोग आपकी तरफ आकर्षित होंगे और नौकरी और व्यापार में उम्मीद से अधिक सफलता मिलेगी। मिथुन राशि के जातकों को बुध का वृश्चिक राशि में गोचर और लक्ष्मी नारायण योग का उत्तम फल प्राप्त होगा। मिथुन बुध की स्वयं की राशि है। बुध आपके छठे भाव में गोचर करेगा, जहां ये उच्च का होता है। तो बंधुओं, स्वास्थ्य में आपके बेहतरीन सुधार होगा, क्योंकि छठा भाव रोग, ऋण और शत्रुओं का होता है, तो आपके स्वास्थ्य में बेहतरीन सुधार होगा। कोर्ट कचहरी के मामलों में सफलता मिलेगी। विदेश से आपको धन लाभ हो सकता है। शत्रुओं पर आपको विजय प्राप्त होगी और नौकरी व्यापार में धन लाभ होगा। तो मिथुन राशि के जातकों को यह गोचर उत्तम फल देगा। सिंह राशि के जातकों के लिए भी बुध का वृश्चिक राशि में गोचर उत्तम फलदायी होगा। उन्हें भी लक्ष्मी नारायण राजयोग का विशेष लाभ प्राप्त होगा। सिंह राशि के जातकों के लिए चौथे भाव में बुध गोचर करेगा और दसम यानी कर्म भाव को देखेगा, तो नौकरी में पदोन्नति के साथ वेतन वृद्धि हो सकती है। कारोबार में धन लाभ के अवसर प्राप्त होंगे। नया मकान या वाहन खरीद सकते हैं। रुका हुआ धन प्रयास से वापस मिलेगा। माता पिता का आप आशीर्वाद लेते रहें तो सिंह राशि के जातकों के लिए धनतेरस का पर्व, बुध का वृश्चिक राशि में गोचर उत्तम फलदायी होगा। बात करते हैं तुला राशि के जातकों की। तुला राशि के जातकों के लिए बुध का वृश्चिक राशि में गोचर और लक्ष्मी नारायण योग का उत्तम लाभ प्राप्त होगा। तुला शुक्र की देव की राशि है। budh ka gochar आपके दूसरे यानी कि धन भाव में होगा। यहां से वो आठवें भाव को एक्टिव करेगा। तो बंधुओं, आपको पैतृक संपत्ति से लाभ हो सकता है। अचानक से धन लाभ हो सकता है। नौकरी में आपको अधिकारियों का सहयोग मिलेगा। व्यापार में धन लाभ के अवसर मिलेंगे। समाज में मान सम्मान की प्राप्ति होगी। तो बंधुओं, तुला राशि के जातकों के लिए बुध का ये गोचर उत्तम फलदायी होगा। बात करते हैं शनि देव की राशि मकर की। बुध आपके लाभ यानी एकादश भाव में गोचर करेगा और पंचम भाव को देखेगा अपनी सातवीं दृष्टि से। तो शेयर मार्केट से आपको लाभ हो सकता है। हर ओर से धन लाभ के अवसर प्राप्त होंगे। जीवन साथी के साथ आपके संबंध मधुर होंगे। नौकरी और व्यापार में उम्मीद से अधिक सफलता मिलेगी। संतान पक्ष से आपको शुभ समाचार मिल सकता है। तो मकर राशि के जातकों के लिए बुध का वृश्चिक राशि में गोचर और लक्ष्मी नारायण राजयोग का उत्तम लाभ प्राप्त होगा। कुंभ राशि के जातकों को भी बुध का वृश्चिक राशि में गोचर और लक्ष्मी नारायण राजयोग का उत्तम फल प्राप्त होगा। बुध आपके दसम भाव में गोचर करेगा। दसम भाव आजीव, आजीविका का होता है, पिता का होता है। यहां से वो चौथे भाव को देखेगा। चौथा भाव आपका प्रॉपर्टी का होता है, माता का भाव होता है। तो नौकरी में आपको अधिकारियों का सहयोग मिलेगा। व्यापार में नई साझेदारी से लाभ होगा। आप नया मकान या वाहन खरीद सकते हैं। कार्य क्षेत्र पर आपका प्रभाव बढ़ेगा। माता पिता का आशीर्वाद और उनकी सलाह मानकर आगे बढ़े तो आपके लिए उत्तम होगा। तो बंधुओं, 29 अक्टूबर को बुध का वृश्चिक राशि में गोचर और बुध और शुक्र की युति से धनतेरस जैसे पावन पर्व पर लक्ष्मी नारायण राजयोग का बनना इन राशि के जातकों के लिए बेहद उत्तम परिणाम लेकर के आएगा। इन राशि के जातकों के इस समय पर लिए गए सभी निर्णय सही साबित होंगे। लोग आपके निर्णय की सराहना करेंगे। जीवन में धन की समस्या नहीं रहेगी। आपका धन कहीं फंसा होगा तो वो धन भी आपको वापस मिलेगा। इन राशि के जातकों को नौकरी और व्यापार में उम्मीद से अधिक सफलता मिलेगी। जो विद्यार्थी परीक्षा प्रतियोगिता की तैयारी कर रहे हैं उनको भी अच्छे उत्तम परिणाम प्राप्त होंगे। जो इन राशि के जातक हैं, विद्यार्थी हैं। बंधुओं, आपका दाम्पत्य जीवन भी मधुर होगा। तो इन राशि के जातकों के लिए धनतेरस का पर्व बेहतरीन फलदायी हो सकता है, लेकिन अन्य राशि के जातकों को निराश होने की जरूरत नहीं है। आप कुछ सरल उपाय करके सभी राशि के जातक बुध के वृश्चिक राशि में गोचर और लक्ष्मी नारायण राजयोग का लाभ प्राप्त कर सकते हैं। बंधुओं, आप धनतेरस पर्व के दिन भगवान गणेश और लक्ष्मी की विधि पूर्वक उपासना कीजिए। गणेश जी को दूर्वा अर्पित कीजिए। लक्ष्मी गणेश जी के साथ आप भगवान कृष्ण की उपासना कीजिए, उनको तुलसी पत्र अर्पित कीजिए। किसी भी मंदिर में मिश्री का दान करिए, गाय को हरा चारा खिला दीजिए। तो धनतेरस का पर्व और बुध का वृश्चिक राशि में गोचर, लक्ष्मी नारायण राजयोग, इन सरल उपाय के जरिए सभी के राशि के जातकों को बहुत उत्तम परिणाम दे सकता है। बंधुओं, ये बड़ा दुर्लभ संयोग बन रहा है इस साल कि जब बुध और शुक्र मिलकर के 29 अक्टूबर को धनतेरस जैसे पावन पर्व पर लक्ष्मी नारायण राजयोग का निर्माण कर रहे हैं। धन वर्षा का योग है, धन धान्य की वृद्धि का योग है, सुख शांति समृद्धि देने वाला योग है। तो बंधुओं, इन उपायों को करके सभी राशि के जातक धनतेरस के पर्व को शुभ फलदायी बना सकते हैं। बंधुओं, आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमारे कमेंट बॉक्स में लिखें। ज्योतिष और धर्म से संबंधित आपका कोई सवाल है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में लिखें, हम उसका जवाब अवश्य देंगे। आप लोग न्यूज़ नेशन के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर जुड़े, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दीपोत्सव पर्व की आपको मंगलमय शुभकामनाएं। यदि आपका कोई सवाल है आप हमारे कमेंट बॉक्स में लिखें, हम उसका जवाब अवश्य देंगे। आप न्यूज़ नेशन के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर जुड़े, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। राधे राधे।